ला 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 ला। हम्म।
एक्साइटेड है, ये तो आप जानते ही होंगे। और सिर्फ़ मास ऑडियंस ही नहीं, बच्चा, बूढ़ा, जवान सब इसे लेकर बहुत एक्साइटेड है, क्योंकि ये फ़िल्म है ही ऐसी। इसमें लव, सेंटीमेंट, मास एक्शन सब कुछ कूट कूट के भरा है, जिसकी वजह से ये फ़िल्म सब एज ग्रुप के लिए सूटेबल हो जाता है। फिर आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि KGF चैप्टर टू का इतना हाइप क्यों है। मतलब ये तो सबको पता है कि इसका पहला चैप्टर एक मास्टरपीस फ़िल्म है, उसका स्टोरी, इमोशन, एक्शन, सिनेमेटोग्राफी, बीजीएम सब धांसू था और ये सब मिलकर केजीएफ को एक बहुत ही शानदार मूवी बनाती भी है। लेकिन कुछ और भी बातें चैप्टर वन में है जिसके वजह से हम सब चैप्टर टू को लेकर इतना एक्साइटेड है, जैसे कि बाहुबली टू। इसे लेकर लोग बहुत ज्यादा एक्साइटेड क्यों थे? क्योंकि सबको जानना था भाई कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, और इसका इतना ज्यादा हाइप बन रहा था कि मोदी जी भी इसके ऊपर बोल पड़े थे। ठीक है, वैसा ही कुछ KGF चैप्टर टू के साथ हो रहा है। अरे अब यहाँ से समझ सकते हो कि ये मूवी का टीजर ने एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर जैसी मूवी का ऑफिशियल ट्रेलर का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया था और दुनिया का पहला ऐसा टीजर बन गया था जिसे 250 से भी ज्यादा मिलियन का व्यूज मिला था। पर शायद अभी वो इन्फिनिटी वॉर वाला ट्रेलर 2-3 मिलियन आगे जा चुका है, तो अब इसका टीजर नंबर दो पर है। लेकिन फिर भी चलता है यार, वो तो ऑफिशियल ट्रेलर था और ये तो सिर्फ एक टीजर है। और वैसे भी इन्फिनिटी वॉर का देखा जाए तो उसमें इतने सारे सुपर हीरो है कि क्या बताए, और इधर केजीएफ का देखा जाए तो सिर्फ इसमें एक सिंगल हीरो है, फिर भी इसका टीजर ने इतने सारे सुपर हीरो होने वाला मूवी का ऑफिशियल पर भी भारी पड़ गया। मतलब आप ही देख लो इसके लिए लोग कितने क्रेजी है। और एक और बात, ये एवेंजर्स वाला मूवी देखोगे तो उसमें सिर्फ एक ही फाड़ू गुंडा है थैनोस, जिसका मुकाबला इतने सारे सुपर हीरो मिलकर करते हैं। और केजीएफ में देखोगे तो इसमें एक ही ऐसा फाड़ू हीरो है रॉकी, जिसे मारने के लिए इतने सारे गुंडे मिलकर अटैक करने वाले हैं। कमाल है ना। खैर अब बहुत हो गया बातें, अब चलो केजीएफ चैप्टर वन का कुछ ऐसा रीजन देखते हैं जिसके वजह से हम सब केजीएफ चैप्टर टू का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो मैं देखो प्रशांत नील भाई साहब केजीएफ चैप्टर वन में ही हमें केजीएफ चैप्टर टू के दो ऐसे सीन दिखा दिए थे जिसके वजह से हमारा एक्साइटमेंट पहले से ही बढ़ चुका था। पहला पुलिस स्टेशन का वो ड्राइविंग लाइसेंस वाला सीन, जहाँ रॉकी के बंदे रॉकी के लिए साथ गाड़ियां के साथ चार हेलीकॉप्टर में भी आ जाते हैं। मतलब ये वाला सीन दिखाकर प्रशांत नील भाई साहब हमें एहसास दिला देते हैं कि केजीएफ चैप्टर टू में रॉकी भैया कितना पावरफुल बनने वाले हैं। लेकिन कैसे, गरुड़ा को मारने के बाद भी तो बाकी गुंडा लोग बचे थे ना भाई, तो उन लोगों से रॉकी ने कैसे डील किया और उस साम्राज्य को ऐसे कैसे हैंडल किया जो रॉकी का एक फोन कॉल से उसका आदमी मिनटों में उसके लिए पुलिस स्टेशन पहुंच गए, वो भी इतने सारे। ये जानने के लिए फैन लोग तो इंटरेस्टेड होंगे ना भाई। मतलब आप ही देख लो, गरुड़ा ने इतना सालों से नराची से सोना निकाल रहा था और पैसा छाप रहा था, पर उसे कभी भी इतना पावरफुल नहीं दिखाया गया है ना। पर अब रॉकी बस दो तीन सालों में अगर इतना पावरफुल बन जाएगा तो उसका पीछे का जर्नी देखने के लिए लोग तो बेताब होंगे ना भाई। और अब रॉकी का वो दूसरा पॉप वाला सीन, जहाँ रॉकी सप्लायर का लाया हुआ गन चेक करने बीस गुंडा के सामने चला जाता है। और ये सब 1978 का नहीं 1981 का सीन है। मतलब आगे ये सब होने वाला है तो क्या क्यों कैसे जानने के लिए दिमाग में हलचल होगी ना भाई। वैसे इतना ही नहीं और भी कई सारे रीजन है, जैसे कि हीरो का कैरेक्टर से हमें इमोशनली कनेक्ट किया गया है, जिसके बाद तो हमें उसके फ्यूचर के बारे में जानना ही जानना है कि वो अपना माँ से किया हुआ वादा पूरा कर पाएगा या नहीं, इसके साथ आगे क्या क्या होने वाला है वगैरह वगैरह। फिर हमें इनायत खलील के बारे में जानना है, वो कौन है, करता क्या है, नराची के बारे में उसे कैसे पता चला, उसका आगे क्या रोल होने वाला है और क्या वो रॉकी के लिए डेंजर बन सकता है। फिर रमिका सेन, हालांकि हमने इसके ऊपर ब्रेकडाउन और थियरी वाला वीडियो में बात कर चुके हैं, पर फिर भी ये क्यों रॉकी से उलझने वाले हैं और ऐसा क्या होने वाला है जो ये रॉकी का डेथ वारंट निकालेंगे वो भी जानना बाकी है। फिर अधीरा, ये भाई साहब गरुड़ा की अटैक से कैसे बचा, अपना मौत का झूठी चाल कैसे चला और इतने दिन से ये भाई साहब कहाँ थे। और वैसे रॉकी के पावर के बारे में तो हम जान चुके हैं, तो अब अधीरा कितना पावरफुल है वो भी तो हमें देखना और जानना है। फिर रॉकी का फैमिली में और कौन कौन थे, उसका पापा कौन था, उनका क्या हुआ, ये सारी बातें हम सबको समझना है। फिर ऐसे और भी बहुत सी बातें हैं यार जो डायरेक्टर हमें आधा अधूरा बता के छोड़ दिए हैं, जिससे कि हम उसे चैप्टर टू में देखकर पूरा जानने की कोशिश करेंगे। इसलिए अभी KGF चैप्टर टू का बहुत हाइप बन रहा है। और प्रशांत नील भाई साहब ने हमारे एक्साइटमेंट को बढ़ाने के लिए एक और काम किया कि वो KGF चैप्टर वन में अधीरा, इनायत खलील और रमिका सेन का चेहरा तक हमें नहीं दिखाया, बस उनके बारे में बीच बीच में थोड़ा बहुत सुना के छोड़ दिया। जैसे कि फिल्म का स्टार्टिंग में ही रमिका सेन रॉकी का डेथ वारंट पे साइन करते हैं और फिल्म खत्म हो जाता है, लेकिन उनका चेहरा तक देखने नहीं मिलता। ऐसे में सब क्या सोचेंगे बताओ? अरे यही कि सच में अभी तक कहानी शुरू भी नहीं हुई और ना ही हमें इसका ओरिजिनल खिलाड़ियों का चेहरा तक देखने मिला है। तो हाइप ना बनकर कहाँ जाएगा बताओ। और हाँ भाई, हम तो गुरु पांड्यन का कैरेक्टर के लिए भी बहुत एक्साइटेड है। अब आप इसके बारे में सोचे हो कि नहीं पता नहीं, लेकिन आप अगर देखोगे ना तो गुरु पांड्यन का कैरेक्टर भी थोड़ा टेढ़ा लगता है। मतलब ये किसका साइड में है ये अभी तक ठीक से पता ही नहीं चला, तो क्या पता आगे ये कुछ कांड भी कर सकता है। क्योंकि देखो डीवाईएसएस पार्टी में सबका चेकिंग होने वाला था और वो गुरु पांड्यन का ऑर्डर था।
गुरु पांडियन जी का ऑर्डर है, सबकी चेकिंग करनी ही पड़ेगी।
लेकिन बाद में हम देखते हैं कि बहुत सारे लोगों के पास गन है। कैसे? गुरु पांड्यन का ऑर्डर से तो सबका चेकिंग होने वाला था ना, फिर ये लोगों के पास कहाँ से गन आया? मतलब गुरु पांड्यन गरुड़ा का आदमियों को गन लाने का परमिशन दिया था या फिर वहाँ चेकिंग करने वाला ही गरुड़ा का आदमी था, ऐसा हो सकता है ना। और आप देखोगे तो गुरु पांड्यन गरुड़ा का थोड़ा करीबी भी था। जैसे कि आप देखो सूर्यवर्धन का जब निधन हुआ तो ये खबर गुरु पांड्यन को भी दिया गया, लेकिन एंड्रयू और राजेंद्र देसाई को नहीं। मतलब हो सकता है गरुड़ा जानता हो कि उसे मारने का प्लान बनाने वाला बाकी गुंडे है और गुरु पांड्यन नहीं, क्योंकि गुरु पांड्यन तो गरुड़ा के साथ है, ऐसा हो भी सकता है। और गुरु पांड्यन का कोई भी ऐसी चालबाजी अभी तक नहीं दिखाया गया जो कि गरुड़ा के खिलाफ हो। या भाई साहब क्या चीज है और इन्हें पॉलिटिक्स चाहिए केजीएफ चाहिए या फिर कुछ और चाहिए, ये तो हमें KGF चैप्टर टू आने के बाद जाके पता चलेगा। इसीलिए ये भाई साहब का कैरेक्टर के बारे में जानने के लिए भी हमारे जैसा कुछ भाइयों एक्साइटेड है। ऐसा बहुत सी बातें हैं यार, पर चैप्टर सिर्फ़ एक ही है। मतलब भाई अगर सच में केजीएफ का कहानी दो चैप्टर में ही खत्म होने वाला है ना तो भाई अब इसका चैप्टर टू का एक एक सेकंड एकदम स्पेशल होने वाला है, देख लेना। क्योंकि आप जानते हो बहुत से कैरेक्टर और बहुत से गुंडों का कहानी अभी बाकी है। तो कैसे प्रशांत नील भाई साहब हमें इन सब का कहानी को हमें सिर्फ़ एक चैप्टर की टू आवर्स फोर्टी एट मिनट में ही दिखाने वाले हैं, वो जानने और देखने के लिए मज़ा आएगा। और केजीएफ की फ़ैन फॉलोइंग के बारे में तो आपको पता।